नमस्कार मैं हुआ विशाल गोईल युवा भारतसंद देखना शुरू कर चुके आप जिस प्रकार हर्याना समेथ पूरे देशवर के अंदर अलग रहा कही राज्यों के अंदर लोकडाउन है और वहीं दूसरी सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी लोगों की चिंता वैक्सिन को लेकर है सबी के अमन में यही है जिस प्रकार जब से हर्याना में या तमाम पूरे अनेक राज्यों में भार सरकार के दवारा अठारा वर्स से उपर के युवाओं को वैक्सिनेशन का करिया शुरू किया गया तिका करन लगवाने का लिए रेजिस्टेशन शुरू की गया है तबी से युवाओं ने अपनी रेजिस्टेशन करवानी शुरू कर दी गया है जर्जिस्टेशन तो हो जाती है लेकिन दुसरी बात दिखते ही आ रही है कि वैक्सिनेशन कमी होने के खाणर सेटूल नहीं मिल पाता। जितने भी वैक्सिन लगवाना चाहते हैं उनके लिए तमाम तरहें के जो की हस्पाल के अंदर इस प्रकार के वैक्सिनेशन सेंटर यहां पर ओपन के गया है इस समय यह तस्विरे आप असंद के समाने हस्पिताल से देख रहे हैं जहां पर मेरे ठीक पीछे आप देख सकते ह यह तो भी तो वैक्सिने के लिए कितने दिन खार लिए नियुके एकम लेकर हैं हम कोशिश करेंगे उन सभी स्वालों का ज्वाब यहां के स्टाफ फ मेढ़े दिये जाए तो आगए यहां पर बनाए गए है हस्पिताल के अंदर जहां पर आप तस्वीरों के माधियम से देख सकते हैं कि इस तरह से सबसे पहले इसको तीन विभागों में विभाजित किया गया है बातचित करें तो यहां पर एक ओनलाइन परिक्रिया के तहत यह सभी यहां पर कर रहे हैं जो कंप्यूटर नाएं तो की chid लिगिए हैं नोगों होता है कि इंसे बातचीत करते हैं हमारे साथ कंप्यूटर नोगों हैं सर्सभसे पहले नोगली है प्रोसेस क्या है किन से आगर मिले कैसे लगेगी एक पर पहले पर समचन से आप पहले तो 45 प्लस लग रही है आज के आज कर दूब बता रहा हूं यहां पर शिद्याएं अदार काट मुबाइल अमर लेके यहां पर शिद्याएं करते हैं तो 45 प्लस जिनकी भी आई हुआ है वो केवल अपना धार काड लेकर आएं और अपने आवे रिजिस्टेशन साथ ही साथ कर देते हैं साथ इंजेक्शन लगता है तो कई बार देखने को यह आ रहा है कि जितने भी रिजिस्टेशन नहीं हो पा रहा यह उनको जानकारी नहीं ह कहां वैक्शन लगवानी है मुबाइल नहीं चलाते हैं उसके लिए कर क्या कुछ कर दे रहा हूं सर्व शिद्धे आए अधार काड लेकर यहां पर आपना रिजिस्टेशन कराएं और अपना वैक्शन लगवाएं के वाला यू पंताली साल होने चीजिए उसके इलावा को तो सबसे पहले मेन पॉइंट ही है कि जो एक जानकारी थी कि रिजिस्टेशन नहीं हो रहा जिनकी भी आयू पंतालीस वरस्ट से उपर है उनको सीरफ अपना धार कार्ड इस काउंटर पर लेकर आना है धार कार्ड से उनका स्वास्ते विभाग के स्टाफ के करमचारियों क उससे अधिक है 18-45 के बीच में जो एक विभाग विभाजित किया गया है उसके बीच में उनके लिए क्या कुछ किया जाएगा इस परकार की जानकारी के लिए बाची दुबारा करना चाहेंगे यह जानकारी तो हुई जिनकी आयू पंतालीस वरस्ट यह से अधिक है और ज बीचे बिल्यू के अधिक है लिंक आपता है उसके अंदर वहां पर जाएंगे अपना शेडूल लेंगे शेडूल लेना जूरूरी है जहां की पॉइमेंट मिलेगी वहीं इंजेक्शन लगएगा तो तस्वीरों के माजन से देख सकते हैं कि जो भी 18 साल से जितनी भी जिनकी आयू कम है 18 साल से कम आयू के लिए ओनलाइन अपना रिजिस्टिशन होगा कोविन नाम की एक वेबसाइड है उसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स में दे देंगे उस वेबसाइड में ओनलाइन अपना रिजिस्टिशन करवाने के बाद उनको वहाँ पर एक शेडूल मिलेगा लेकिन दिखते ही आ रही है कि अभी वैक्शन की कमी होने के कारण खिरफ और वेक्सिनेशन लगवाने आई यूस हम पूछते हैं सर जिस परका से वेक्सिनेशन को लेगर क्या अफवाएं चलती है कि इसको लगाने के बाद दो है गबराट बेचाली स्प्राइड को बाद होती है क्या कुछ अभी आपको इस तरह की है कुछ जी नहीं है अभी तक स्ट्राइब कोई किसी भी तरह की कोई दिक्काट नहीं आ रही है हाप इंजेक्शन जरूर लगवाएं अब तो इस अप तस वीरों के अंदर देख रहे हैं कि हरयाना सरकार के द्वारा जो की जितने भी कोविड के एर सेंटर है वहाँ पर मुख्यमंतर जी की घोशना देन के बाद इन नई इनोवा गाड़ी वहाँ पर कोवीड पेशन्ट के लिए यहाँ पर दी गई है तो इस समय तसीरों के माध्यम से देख सकते हैं कि इस तरह से जो असंद की तसीरे देख रहे हैं हमारे असंद की कोवीड केर सेंटर जो कि असंद का गॉर्मिट होस्पिटल है करेंगे अब के विभाग को अभी हर्याना पुलिस को नई गाड़ी मिली थी उसको एंबुलेंस के अंदर रूप में प्रिवर्तित कर दिया है स्वास्ते की लोगों के सेवाँ देने के लिए इसको लेकर क्या कुछ करेंगे पुब्लिक की सेवा में मारे मैं कमने ये गाड़ीयां लगा दी यहां पर जी तो जो भी मरीज होता है उसको जहां भी सिफ्ट करना होता हम जाते हैं गाड़ी लेकर जी जैसे आदेस मिलते हैं गाड़ी लेकर जाते हैं उनको मरीज्यों को लाते हैं लागा उस्पिटल में पुलिस को लेकिन वह लेकिन को लेने के लिए लेकिन आप जा रहे हो तो इसके आपको समयम को कैसा गरव मैसुत होता है बहुत अच्छा लगता है जी आम पब्लिक की सबाब ऐसे भी करते हैं अपने डिपार्टमेंट पर भी है और इसमें इस समय में भी बहुत पब्लिक की सेवा कर रहे हैं तो अच्छा लग रहा है तो यह तस्वीरों से देख रहे हैं कि अभी नई चमचमाती गाड़ी है जो पुलिस भी भाब को मिली थी इसके अंदर तमाम तरह की सुविधायें जितनी भी है उससे यहाँ पर लैस क पर लिए जा रहे हैं तो आप सभी के लिए सागरत्मक सुचना इस परकार एक माहूल देखने को मिल रहे हैं अबुलंस के रेट जादा लिए जा रहे हैं अधिक प्राईज लिए जा रहे हैं उसी के चलते हर्याना के अंदर भी तमाम तरह की ऊध़ायें चाहिए बसों की बात्चित करें अक्रणाल जिले के बात्चित करें जो मीनि बस है उनको एंबुलंस के अंदर प्रिवर्तित कर दिया गया है और तमाम तरह की सुव्ह दी है उसी तरहहं अगर हर्याना की बातचित करें तो हर्याना के घेर राज्य प्रिवेंस रोडवेज कुरनाल के द्वारा भी जो यह उस ट्रइधा की तरह के बना गया है एक बस को किस तरह से टुरन्ट परभाद से विए के अंदर यहांपर बदल दीए गया है और केवल कागजों में नहीं नहीं इंदर बदल लेकिन ध्रातर पर इस प्रकार के सचाई है पर यहां पर चार तरह के यह बैड यहां पर लगाए गई है और इस तमाम मतरय evil जैंके लिए यहांपर रखा तरही भी तरही की तरही की विभाग थे आप देख रहत है कि ईक ह्रियाना रोडवेज जो के एक सेवाइज सुचारोलु से दे रहा था और उसी ह्रियाना रोडवेज को सवास्ते विभाग से जोड़कर जिस तरह से जो Roadorama करमचारी यहां पर बसों की सेवाईं देते थे, उसी को आप देख सकते हैं पेशन्ट से भी शुरक्षी तरह उस चीज़ के लिए अलग से विभाजित किया गया है तो तस्वीरों से देख सकते हैं कि एक बस को किस तरह से एंबुलंस के अंदर यहां पर प्रिवर्तित कर दिया गया है तो इसको संपरक करने के लिए 108 जो की टोल फ्री नंबर है एंबुलंस के लिए पहले से सरकार के दवारा निश्चित किया गया है तो आप उस पर संपरक करकर इन स्विधाओं का लाब जुरूर ले हमारा यह दि प्रकम जो की पेशंट्स हैं उनसे ली जा रही है तो इस प्रकार के उनको रखमों का भुगतान ना करना पड़े सरकार के जवरादों स्विधाओं दी गई है यह एक बड़ी बात यहां पर देख सकते हैं कि हर्याना रोडवेज के करमचारी भी यहां पर मोजुद है जो विखाएं अपनी से वाइं देते दे स्वास्ताय विभाग में अपनी दे रहे हैं सर आप से जानना चाहेंगे जो एक से आप हर्याना रोडवेज दे रहे थे लेकिन अब्रमस के अंदर से देने कि आपको मुका मिल रहा है क्या लगता है कि अपने अपर पेक कहीं पर तो पेशेंट्स को गाउं के अंदर भी आप लेकर आते हैं कहीं से कोला ती जहां से प्छोना थे तो को अपनी सेवाइं विभाग में दे रहे हैं तो आप भी परकार का लाब जुरूर लें वी जानकर यह दे खिए असंद के अंदर भी इस प्रकार की सेवाइब शुरू हो तो यह तस्वीरे आप असंद के समाने अस्टाल से देख रहे हैं, जो की बतादे समाने अस्टाल के अंदर समाने ओपीडी तो कारिया जो चल रहा है, उसके साथ सा जो एमेजनसी है, वहाँ पर कोविड केयर सेंटर ये भी इसकी भी अनुमती मिल गई है, असंद के अंदर 16 कोविड पेशन्ट के लिए कोविड केयर सेंटर बनाय गया है, जिसके अंदर कुछ पेशन्ट अभी एडमिट भी है, फ्रात्मिक रूप से जिन पेशन्ट का इलाज किया जा सकता है, उन पेशन्ट को यहाँ पर दाखिल किया जाता है, और जो मरीज घर पर ही होम क्वारे करकर इसके अंदर किसी प्रार के लक्षन नहीं दिख रहे, डॉक्तरों की सला के नुझार कुछ मरीजों को घर पर ही होम क्वारेंटेन असंद अक्षेतर के अंदर भी किया गया है, तो पूरी तफिरे इस समय गर हम समानेर उसे बासचित करें, तो जितनी भी सरकार के दव अचले एक हपता पहले की बातचित करें, इस प्रकार की कोई कोवीड सेंटर यहां पर इस असंद शेहर के अंदर भी नहीं थे, और एक हपता के अंदर ही प्राइवेट भी कोवीड सेंटर यहां पर बना दिया गया है, तो आप प्राइवेट अगर जा रहे हैं, अगर कही के दौरा जो प्रियास के जा रहे हैं प्राइवेट हस्पिताल के अंदर जो मोटा बिल नहीं दे सकते जो तमाम तरह के हाला कि सरकार ने वहां भी गाइडलाइन निश्चित कर दीगी है कि इतने रेट के अंतरगत ही मरीज का इलाज हो पाएगा अगर इस प्रकार की स्विध पांच हजार रुपे परतीजिन के साब से 35,000 रुपे यहां पर सरकार के दवारा उनके बिल का भुकतान किया जाएगा अगर कोई BPL है तो हर्याना से निवासी भी है एक बड़ी जानकर ये भी है इस प्रकार की सुविधाय का भी आप लाब ले सकते हैं तो तस्वीरों के माद्यम से आप देख सकते हैं कि हर्याना पुलिस के जवान अब अपना स्वास्ते सेवाएं यहां पर दे रहे हैं जहां पर भी असंद के हस्पिताल के अंदर जिन पेशन्टों को इलिए सूचना आती है कोवीड के लिए तुन तरह के प्रात्मिक जाच के लिए यहां पर कोवीड केर सेंटर जो की असंद के अमर्जनसी के अंदर मना गया है वहां पर हर्याना पुलिस के जवान एक अपनी पुलिस की जो इनोवा नई गाड़ी इनको मिली थी उस गाड़ी को भी एंबूलन्स की रुप में बदल दिया गया है वह अपनी एक कि जो की मरीज है या टेस्ट करना कर जाते हैं जो पोजिटिव आए जाते हैं उनको जाच के लिए के बाद इलाज के लिए कोवीड केर सेंटर के नतर यहां पर लाया जाता है और इस पर अपना अपना एहम रोल यहां पर हर्याना पुलिस के दौरा जो दी गई गाडियों को य करें हैं कि एम्उलंस के माध्यम से जो असंद के समान्या स्पिताल के अंदर जो पेशेंट एड्मिड थे उनको करनाल के लिए यहां पर रयफर कर दिया गया है तो त्माम तरह कि जो भी बैसिक जुर्ज़ूरते रहती है वह यहां पर असंद के समान्यास स्पाल में पूर को राफर कर दिया जाता है कि आपनी मर्जी होती प्रवड सेक्टर भी चुन कर सकता है तो इस प्रकार एक डर का महूल भी आम तरपर देखने मों मिल रहाएं कि करोना को लेकर डर का वहल है तो आप करोना पेशन्ट के साथ जाते हैं उनके साथ उनके देख बाल के अंदर जो स countingने में हमीं मेंडला चाने माहल सल्bug को ऑष its कर देखने मिल रहा है कि अधिक रेट इहां पर वह सुलिए है हाला कि सरकार के दोओर राएक निश्चित रेट लिष्ट मितया कर दी गयी है पीशन्ट से किसी भी तरह का कोई रूप से चार्ज ने जाता है यह सारी स्विधा त्री दी जाती है लोगों के अंदर जिस परकार एक भैका महूल है उसके लिए क्या कुछ अपिल आप लोगों से गरों परकार के जो करमचारी है स्वास्तवी भाग के उनके और यहां पर कोविड केर सेंटर तो बना देगे लेकिन प्रासमी रूप से देखने का इस परकार की कमी यहां पर स्वास्टा विभाग में आम तो पर देखने का मिल रही है कि अवस्टा उनिसार सैनिटाइजर की सुईधाएं होनी चाहिए तमाम गलब इत्यादी की सुविधाएं स्वास्ते विभाग की तरफ से होनी चाहिए लेकिन उस प्रकार के और कहई ना-कहीं कम ध्यान द दे सकते हैं बहुत बहुत धन्यावाद जय हिन्द जय भार